For more videos, like and subscribe to my channel. Don't forget to press bell icon. Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे imli ki khatti mitthi chutney और Hari chutney जो हम हर किस्म के चाट के लिए यूज़ करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि हमें imli ki khatti mitthi chutney के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने हाफ़ कप इमली ले लिया है जिसे हम बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर एक कप हमने गुड़ ले लिया है jaggery, हाफ़ कप इमली के हिसाब से एक कप jaggery, एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच chaat masala, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक हम टेस्ट के हिसाब से लेंगे। तो चलिए सबसे पहले जो है हम इमली जो है उसको बॉईल करने रख देंगे। यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है दो कप और अब हम इसमें इमली ऐड कर लेंगे। इसको हम अच्छा बॉईल आने तक पकाएंगे। ये देखिए इमली अच्छी बॉईल हो रही है। इसे 10 से 15 मिनट आपको लो फ्लेम पे बॉईल करना है। यहाँ पर इमली, इमली हो चुका है, मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया है। हम स्पैचुला से या स्पून से इसे हल्का हल्का मैश कर लेंगे। यहाँ पर अब जो है हम इमली जो है स्ट्रेन कर लेंगे। आप हल्के स्पून से इसे, ये देखिए, आप प्रेस कीजिए इसे तो जो इमली का पल्प है वो इसमें निकलेगा अच्छा खासा। ये देखिए, चलिए हमारा ये जो है इमली का जो वाटर है ये हम अलग से रख लेंगे। अब हमें इसे कुक करना है फिर से। हम एक वेसल ले लेंगे, उसमें जो है इमली का पानी ऐड कर लेंगे, उसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ डाल के इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गुड़ को हम पकाएंगे इमली के साथ जब तक ये गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता अच्छे से। ये देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसमें हम ऐड कर लेंगे chaat masala, काला नमक, Salt, लाल मिर्च पाउडर। ये डाल के हम इसे बस एक बॉईल आने तक इसे उबाल लेंगे।
और हमारी imli ki जो chutney है वो रेडी हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी बनती है चटनी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप हर किस्म के chaat के लिए यूज़ कर सकते हैं, दही वड़ा है, पानी पूरी, आप सैंडविच के लिए भी यूज़ कर सकते हो, समोसे के साथ भी खा सकते हो। आप इसे स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हो एयर टाइट बॉटल में। ये देखिए अच्छा थिक हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में डिश आउट कर लेंगे। आप इसे फ्रिज में जो है 20 से 25 दिन के लिए आराम से रख सकते हो। चलिए अब हम हरी चटनी की तैयारी करते हैं। हरी चटनी हम बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे हरा धनिया एक बाउल भरकर, पुदीना लीव्स ले लेंगे एक टेबलस्पून, चार हरी मिर्च, तीखी वाली हरी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, बहुत ज़्यादा बड़ा टुकड़ा नहीं लेना आपको अदरक का। यहाँ पर हम Salt ले लेंगे और ज़रा सा water. चलिए अब हम जो है चटनी पीस लेंगे। हम मिक्सर जार में हरा धनिया ऐड कर लेंगे। इसमें पुदीना, मिर्ची, अदरक ये सब हम डाल देंगे। ये नॉर्मल सी चटनी बनती है लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है ये चटनी। ये हरी मिर्च ऐड कर लेंगे, Salt ऐड कर लेंगे इसमें और ज़रा सा हम पानी डालेंगे। आप अपने अंदाज से पानी डालिए। इसको हमें पेस्ट बनाना है। चलिए अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमारी हरी चटनी भी बनकर रेडी है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी imli ki khatti mitthi chutney और हरी चटनी बनकर रेडी है। आप इसे किसी भी तरीके के chaat में यूज़ कर सकते हो। मेरा अगला वीडियो होगा दही वड़े का, तो दही वड़े में मैं ये imli ki khatti mitthi chutney और हरी चटनी यूज़ करूँगी। और आप ये इसे ज़रूर बनाइए और आप फ्रिज में स्टोर करके रखिए। मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपकी ये चटनी कैसी बनी है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो आप लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends for watching my channel. Stay tuned for more recipes.